हाई वेलकम दो मैं चैनल मैच सोलुशन्स फॉर्मडेशन इस वीडियो में कुछ क्वेशन्स वालब करेंगे जो CHS इंटरेंस ने कुछे गया है और ये जो क्वेशन्स हैं वो कुछे गया है इस वीडियो में 2016 में ओके तो यहाँ पर पहला कुछ आने है 59 Capital money of rupees 31,250 became 35,152 यह आपका है 35,152 after one and half year ठीक है with interest when the interest was adjusted for each 6 months यहाँ पर है months and होगा what is the annual rate of interest पुछा है what is the annual rate of interest तो annual rate of interest क्या होगा तो समझेगा पहले हम यहाँ पर माल लेंगे कि annual rate जो है माल लेंगे कि annual rate एक्स परसेंट है यदि हम माल लेते हैं कि annual rate एक्स परसेंट है तो यहाँ पर हमें क्या कर रहा है कि यहाँ पर जो interest निकाला गया है वो six months के काणिगा लगया है मतलब half yearly एट क्या गया है तो जब भी half yearly हम लुग करते हैं काम half yearly जब sorry यहाँ पर होगा half yearly जब calculate करते हैं interest तो क्या करते हम लुग rate का आधा कर देते हैं तो जो rate होता है वो पहले जितना भी yearly रहता है उसका आधा कर देते हैं मनने कि x by 2% के इसाफ से निकालते हैं और जो हमारा time होता है मतलब n की value जो होती है वो हमारी 2 times हो जाता है मतलब अभी यहाँ पर है 1 by 2 year 1 and half year तो इसका दो गुना हो जाता है means इतना into 2 हो जाएगा means यह 3 हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर solve करेंगे का मिलेगा 3 by 2 मिलेगा तो यहाँ पर हमें मिलेगा time 3 years का और rate of interest है x by 2% तो अब यहाँ पर हम फंगर लगाएगे यह वाला जो हम जानते हैं A is equal to क्या होता है P in bracket 1 plus R upon 100 का whole power N और A amount जो है मतलब कि जो amount बन जाता है interest मिलने के बाद वो आपका है 35,000 यहाँ second वाला 35,152 तो यहाँ लिख लेंगे 35,000 35,152 is equal to P कितना है P मतलब principle जो पहले था शुरू-शुरू में तो यह आपका इतना है 31,250 और in bracket 1 plus R आपका जो है यह लेंगे x by 2% तो x by 2 upon यह हो जाएगा 100 और whole का power जो n है वो ले लेंगे 3 क्योंकि half year ले अटके जा रहा है तो one and half year में 3 half years होता है इसलिए यहाँ पर 3 कर लेंगे अब यहाँ पर solve करेंगे और x की value नी काल लेंगे वह पूछा भी है कि what is the annual rate of interest annual rate of interest क्या है 3, 1, 2, 5, 0 इसकोल 2 यहाँ पर है 1 plus यह इसको लिसकते हैं हम लोग x upon 200 का whole cube अब देखें यहाँ पर cube है न तो यहाँ भी something cube आना चाहिए तो यह solve कर पाएंगे इसको यहाँ पर हम cancelate कुछ कर लेते हैं तो 2 से cancelate करते हैं तो 202 and 2510 2510 and 2612 तो यहाँ पर मिल जाएगा 17576 और 15625 अब इन दोनों का हमें क्यूब रूट में मतब क्यूब के फार में चेंज करना पड़ेगा आपकुछ कट नहीं पाएगा यहाँ पर तो हम क्या करेंगे पहले इसको फेक्टराइज कर लेंगे तो 17 17 17 and 17 1756 को करता है इसका क्या मिलेगा पहले ब्या ले जाएंगे यहां दो से क्यूंकि दो चला जाएगा हाँ तो अच्छा 2 से ले जाने के बज़ा है हम क्या कर लेंगे 8 से लेक्ट चला जाएगा हम यदि यह ले 2 से कर जाएगा तो समझे कि 8 से भी कटेगा तो 8 से कटेगा थो फ्रह सिंपल हो जाए ठीक है 8-2-16 हो जाएगा एक बचा 15 हो गया 8-1-8-7 बचा 77 हो गया 8-9-72 होता है 72 बचा 5-56 8-7-56 हो गया 2-1-9-7 आगया अब यह जो है ना यह जो नंबर है वह आपको इतम समझना पड़ेगा देखें ना कटेगा 139 जा चिया होता है 117 होता है अब यहां पर 13 seconds ल doesn't load करेंगे तो मिलेगा 13 और फिर से करेंगे एक बार 13 से बिलेगा 1 मतलब यहां पर फक्तराइज कर लिए हम लोग 8 मिला और 13 13 13 मिला मतलब इसको क्या कर सकते है भू इसको लिसकते है इट इमपलाईस यह जो नंबर है 17576 इसको लिए सकते हैं 13 एक मिलेगा यहां से क्यूब रूट में ठीक है 13 और 8 से मिलेगा 2 तो 13 जा कितना होता है 26 होता है तो 26 से क्यूब मिल जाएगा यहां पर अपान नीचे 15625 क्या क्या होगा करेंगे इसका भी तो इसमें ले जाएंगे 25 से डिरेक्ट लिए 25 से ठीक है तो 25 से लिए जाते हैं तो यहां पर 25 25 जाना पड़ेगा 25 जाना पड़ेगा 25 जाएगा 25 से ठीक है यहां लिए 25 और इनका क्यूब हो जाएगा यहां ठीक है और यह मिल कि हमें 1 प्लस एक इस अपान 200 का होल क्यूब तो यहां पर देख पा रहें आप लोग कि यहां पर 26 से अर्वहां ठीक हो गया है और फाइनली करना क्या है कि दोनों तरफ क्यूब है तो बेस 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 बराबर होगा इसका मतुब करना है इसको 26 upon 25 is equal to लिशकते है 1 plus x upon 200 अब इसी को solve करना है बस यहाँ पर solve करेंगे 1 को पर टांस्पोर्ट करतेंगे left hand side में तो मिल जाएगा हमें x upon 200 is equal to 26 upon 25 minus 1 और इसको solve करेंगे तो मिलेगा हमें 1 upon 25 तो यह हो या x upon 200 यहाँ से मिल जाएगा आपको x is equal to क्या हो जाएगा 1 upon 25 में multiply कर देंगे 200 से तो 25 8 होता है 200 मिन्स आगे आपका x value 8% यही आपका होगा annual rate of interest 8% और यह आपका option B correct है यहाँ यहाँ पर आप x percent annual rate ना लेकर के यहाँ पर direct आप x percent का यूज कर लेते हैं यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह दि AH 2 ना करते हैं तो आपका answer रहता 4% जो की गलत होता इसलिए यहाँ पर ध्यूंबर आपका है 60 यहां पर second question ध्यान देज़ेगा यहां पर question थोड़ा सा mistically जो है print कर दिया गया है यहां पर x-b-c upon a है तो x-c-a है तो यहां पर x-a-b होना चाहिए यहां पर actually क्या होना चाहिए यहां पर b होना चाहिए क्योंकि यहां b नहीं रहेगा तो question wrong रहेगा और आपका answer आएगा ही नहीं तो इसलिए यहां पर b होना चाहिए तब आप solve करेंगे तो आजाएगा चलिए solve करते हैं तो यहां पर the value of x in the equation हमें x की value निकलना है तो इसको solve करने के बजाए हम क्या करेंगे इसमें options चेक करेंगे मने option को put करने पर हमारा 3 आ जाना चाहिए तो यदि आप option put करेंगे और इसकी value यदि आते जाती है 1 ठीक है और इसकी value आ जाती है 1 और इसकी value आ जाती है 1 तो समझ लिए कि 3 हो जाएगा यहां पर है कि नहीं क्या रखेंगे तो यहां पर हो जाएगा लेकि आ मैनस पर देखा अग्या होगा निधि इसकी यदि इसी को पहले बाले को solve करेंगे तो क्या मिलेगा, देखे, C और C तो considerate हो जाएगा, लेकिन B और B add हो जाएगा, और A मनस 2 भी मिल जाएगा, और आपान A होगा, यह कभी भी value जो है 1 के बराबर नहीं हो पाएगी, इसलिए यह तरीका सही नहीं है, मतलब कि जो option A है, वो output करिए, तो आपको मिलेगा, A plus B plus C, minus B minus C, whole upon A, plus, यहाँ पर रख दिजिए, तो A plus B plus C, minus C minus A, whole upon B, plus, यहाँ पर रख दिजिए, एक से जवापर A plus B plus C, तो हैं मिलेगा, A plus B plus C, minus A minus B, minus A minus B, whole upon C, अब लख दिजिए, ओर यहाँ पर, A upon A, plus, यहाँ देखिए, C और C कैर से लो जाएगा, है 1 into 1 से right मतब कि 1 plus 1 plus 1 मिलेगा मतब 3 मिलेगा तो हमारा जो option B है वही correct है ओके चलिए next question ओके तो next question आपका है 61 क्या बोला है आपर what will be the diameter of the circle इस circle का diameter बताना आपको with parallel chords of length 6 cm and 8 cm यहाँ पर जो है दो card दिया हुआ है यह a card है यह a card है दूसरा तो इसका naming बही किया हुआ है आपर तो हम यहाँ पर यूज कर लेते हैं यह murd ऑ द tres CD, तो क्या कर रहा है कि 6 cm और 8 cm के 2 cards है, तो पहला यहाँ पर 6 cm होगा यह, और यह पूरा होगा क्या, 8 cm, यहाँ से, यहाँ तक, ओके, और यह आपका होगा 6 cm, क्या कर रहा है कि, and the distance, and the distance between the 2 cards is 1 cm, अब इन दोनों के बीच में जो distance है, मतलब कि यहाँ से यह वाली, यह आपका 1 cm है, ठीक है, तो पूछाए कि, क्या होगा diameter, देखें क्या करेंगे हम यहाँ पर, यहाँ पर simply में करना क्या है, कि इसको join कर देना है, इस point को, जो center आपका है, यह हम center कमाल लेते हैं कि, यह O है, तो O से D join कर लिजे, और O से B join कर लिजे, तो हमें क्या मिलेगा, कि 2 right angle triangle मिल जाएंगे, एक आपका, यहाँ पर मिलेगा, यह वाला, मतलब यह वाला right angle triangle और एक यह, मतलब कि, यहाँ पर point मिलेगा, इस point पर, इसको बोलेंग, इसको नाम दे दिजे कुछ, इमाल लीजिये है, यहाँ पर दो triangle बनेगे, जो कि right angle triangle होगे, एक O ED बनेगा तो एक triangle होगा जिसे कि यहाँ पर हम पहले solve करते हैं in triangle o e d o e d में क्या मिलेगा तो यहाँ पर इस triangle में पैथागोरस थे हम लगाएंगा तो क्या मिलेगा बताइए मिलेगा हमें a square plus मतलब यह मिलेगा o e square मैं जब add करते हैं e d square का ठीक है तो मिलता हमें क्या है hypotenuse का square means o d square यह है आपका पाथ है गरोस थेरम इसी का यूज़ करेंगे तो solve होगा तो यहाँ पर a है यहाँ पर और यह a square होगा प्लस e d square कितना होगा देखिए e d जो होगा वह 4 होगा क्योंकि यह 8 का आधा होगा जब भी हम center से cord पर परफण को डालते हैं तो वह cord को 2 equal भागों में divide कर देता है इसका मतलब कि यहाँ से लेकर कि यह 4 होगा यह distance यहाँ से लेकर कि यहाँ तक क्या होगा 4 होगा ठीक है तो यहाँ लेकर 4 का square is equal to od square od means r square तो यह बन गया एक equation यहाँ मिल जाएगा a square plus 16 is equal to r square अब ठीक ऐसे ही जो दूसरा triangle है O और यह point हमने पता तो O इसको माली जो F है O F B in triangle O F B मतलब यहाँ से देखिए धान से यह और यह वाले triangle में यह 90 होगा इस वाले triangle में जो इसको O माले जोए यह F है Tis F B O F B में क्या मिलेगा हमें मिलेगा O F square less F B square plus F B square equal to O B square और O B square क्या है O B square भी क्या है radius का square है यह भी radius है क्योंकि यह भी 또 radius के बरावर है सब्सक्राइब यहांald को लिए और सब्सक्राइब है ओन्सराइब गाल्फ टो बिलिónकि स्क्राइब valeur ओ भी क्या हो जाएगा आद इंद लोगों करना है तो इसको यह मिलेगा आपको आपको a square plus one plus two a plus थीजा 9 हो जाएगा is equal to r square अब यहां ने कि आर स्कार्द के जगार पे जो है इतना रख देंगे यहां पर तो आप देखे क्या मिल जागा आप यह मिल जागा a square स्क्स्टीन इसकी वेलु पूर रख दीजिए यहां पर यहां पर मिलेगा आपको टूए मिल जाएगा है यहां पर है यहां पर आपको 16 और 9 तो मैनस करेंगे तो मिलेगा आपको 7 और मैनस 1 मतलब 6 और 2A बराबर हो गया यहां पर जो है आपका अचा स्वरी यहां पर दिखनी रहा हुआ तो यहां पर हो जाएगा यहां से इस बाइल कर लेंगे तो आर बराबर होगा अंडर रूट में यहां से एस्कायर पर फोर जायर एस्कायर पर सिक्स्टीन और यहां पर एक गिवर पर रखेंगे जाए नाई मतलब कि अंडरूट की हो जाया गा 25 राइट तो यह मिलेगा अंडरूट 25 और यह मिलेगा 5 बिलाव का 5 वाला यहां भाल फाईव ओगा अपसन आपका रेडियस होगा मतलब यह जो आपसन है अपस्ट सी यह आपको करेक्ट है तो यहाँ पर मैंने यह निकाला है आपको वह साथ दिखनी रहोगा तो मैं इसको इसका position change कर देता हूँ ओके तो यह रहा आपके answer ओके thank you so much for watching बाई